आंकड़े आए हैं।
जी।
और अब एक नजर डालें, देखिए न्यूज़ 24 और टुडेज चाणक्य का भी exit poll यहां पर सामने आया है और ये exit poll है गुजरात को लेकर। देखिए बीजेपी को अभी 26 सीटें मिलने का अनुमान गुजरात में इस exit poll के जरिए दिया जा रहा है। Congress को एक भी सीट गुजरात में नहीं मिल रही है, clean sweep.
Clean sweep Shweta, clean sweep Gujarat के अंदर।
हालांकि एक सीट तो पहले ही जीत चुकी है और लेकिन Congress को एक भी सीट यहां पर ये exit poll नहीं दे रहा है, ये बड़ी बात है। न्यूज़ 24 और टुडे चाणक्य का ये exit poll गुजरात को लेकर क्लीन स्वीप, 26 की 26 सीटें, यानी कि जो 2014-2019 में परिणाम रहे गुजरात को लेकर उसी को रिपीट किया जा रहा है। योगेश।
देखिए, 3 से 4 सीटें ऐसी थी जहां कांटे की टक्कर यहां बताई गई और एक सीट है जहां पर जो भड़ूच की सीट, जहां पर आम आदमी पार्टी और Congress में वहां गठबंधन है, उस सीट को भी कांटे का बताया गया। और पुरुषोत्तम रूपाला के बयान के बाद जो क्षत्रिय कम्युनिटी थी उसमें भी रिएक्शन था और 1-2 सीटें वो ऐलान जी।
सर रोकना चाहेंगे इस वक्त की बड़ी खबर, लोकसभा चुनाव को लेकर exit poll का विश्लेषण और राजस्थान की 25 सीटों पर एनडीटीवी का exit poll, बीजेपी को 20 सीटें मिलने का अनुमान है, इंडी गठबंधन को 4, अन्य को 1 सीट मिल सकती है। हालांकि अब ये अन्य 1 सीट कौन है, क्या सीकर इसके अंदर है? क्योंकि मेरा सवाल यह है, हालांकि जो इंडी गठबंधन है उसके अंदर सीकर आ रही है,
देखिए, 3 सीटें ऐसी हैं, सीकर, नागौर और बांसवाड़ा डूंगरपुर, जो अलग कहा जा सकता है अलायंस के साथ,
तो इसमें अन्य को हम बांसवाड़ा डूंगरपुर कहें क्योंकि वो इंडिया अलायंस का हिस्सा नहीं, हालांकि Congress ने कहा कि हम सपोर्ट कर रहे हैं
वो बाद में सपोर्ट हुआ और वहां पर Congress ने प्रचार भी किया, लेकिन उससे पहले वो इंडिया अलायंस में भारतीय ट्राइबल पार्टी शामिल नहीं है, ऑफिशियली शामिल नहीं है।
जी, बिल्कुल ऑफिशियली शामिल है। तो इस एक को हम माने बांसवाड़ा डूंगरपुर।
अगर ये वही बात की जा रही तो यहाँ पर तो बड़ा झटका है मालवीय के लिए।
लेकिन श्वेता, अब हम थोड़ा सा अब अरुण जी से पूछेंगे। अरुण जी, भाई ये एनडीटीवी वही है जिसको आप कह रहे थे कि मैं इसको जानता हूं, ये पहले से ही उस फहरिस्त में है, लेकिन अब वो तो
अरुण जी के चेहरे पे मुस्कुराहट अब दिखी है, अरुण जी के चेहरे पे मुस्कुराहट दिखी है अब।
नहीं, ऐसे कुछ, हाँ,
अब जरा बताइए आप।
बिल्कुल। और एक बार राजस्थान के आंकड़ों पर नजर आ लेते, देखिए बेहद अहम है, 25 की 25 सीटें पिछली बार थी, लेकिन इस बार एनडीटीवी का exit poll बीजेपी को यहां पर 20 सीटें दे रहा है, इंडिया गठबंधन को 4 सीटें हैं, तो अदर्स में 1 सीटें हैं। बिल्कुल सवाल यही था कि अदर्स में कौन जाता है, लेकिन इंडिया गठबंधन 4।
बिल्कुल
और Congress अरुण जी जरूर ये कह रही थी कि हमारे पास खोने के लिए तो कुछ नहीं, क्योंकि एक भी सीट हमारे पास नहीं, और अगर हम एक भी लाते हैं तो हमारे लिए प्लस है, लेकिन यहाँ पर इंडिया गठबंधन के पास तो 4 सीटें दिखा रहा है।
it's going to improve. ये 4 पे नहीं टिकने वाली ये बात, ये 8 सीट कम से कम मिलेंगी।
हाँ, ये अभी आंकड़ा बढ़ेगा
और जी
नहीं, मेरा सवाल, हमारा सवाल ये कि एनडीटीवी के इस सर्वे पर थोड़ा भी भरोसा है या नहीं है?
क्योंकि ओवरऑल में तो आपने नकार दिया था।
हाँ, नहीं, मैंने तो अब भी नकार रहा हूँ, मैं एक्चुअली कॉन्सेप्चुअली नकार रहा हूँ इन चैनल्स का exit poll, उसमें मेरे कोई
नहीं, लेकिन अरुण जी एक सवाल, विजेंद्र एक सवाल अरुण जी
अमित गोयल आप बताइए सर भाई। हाँ
हाँ जी जी,
से मेरा, ये जो 5 सीटें बता रहे हैं ये कौन सी हो सकती है?
नहीं, अब इसका भी गैस क्या करना है इसमें, क्योंकि मेरे पास जो लिस्ट है उसमें तो 8-9 है ना,
उन 8-9 में
तो वही बता
उनमें से 5 होंगी।
से गिन दीजिए सर जहां ज्यादा मजबूत है।
दीजिए, अरुण जी, वही बता दीजिए।
भाई आप वो 8-9 में से बता दीजिए जहां ज्यादा मजबूत है।
नहीं, ये कुछ भी हो सकता है।
अरुण जी
ये भरतपुर हो सकता है, दौसा हो सकता है, सीकर हो सकता है, बाड़मेर हो सकता है, इवन
अच्छा, एक बात और है विजेंद्र, अन्य में बाड़मेर भी हो सकता है, अन्य में बाड़मेर भी जा सकती है,
जी हाँ।
हाँ, आप ये कह रहे
त्रिकोणीय, हाँ।
वो भी अलायंस में नहीं है।
हैं कि अच्छा
और जो जिस तरह का मुकाबला और जिस तरह की वहाँ से खबरें हैं कि जिस तरह का चुनाव रविंद्र सिंह भाटी ने लड़ा है, तो वो अपने आप में चौंकाने वाले रिजल्ट के लिए, और चौंकाने वाला रिजल्ट इतना ज़बरदस्त है कि मैं बीजेपी कार्यालय में ही था थोड़ी देर पहले, तो बाड़मेर के, जैसलमेर के कई नेता मेरे को मिले विजेंद्र, और
और
बिल्कुल
साफ गोई से उन्होंने कहा कि हम मुकाबले से लगभग बाहर है
बीजेपी
अच्छा, वहां वो मान रहे हैं, कि मुकाबले से बाहर।
बीजेपी, वो मान रहे हैं हम मुकाबले से बाहर है।
हाँ
मुकाबला वहाँ रविंद्र भाटी और कांग्रेस के उम्मीदवार राम बेनीवाल के बीच जबरदस्त मुकाबला है, और भाटी वहाँ चुनाव जीत जाए तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी बाड़मेर
हाँ,
नहीं, लेकिन अतिशयोक्ति नहीं होगी, लेकिन ये होगा कि आप देखिए ना, पहली बार प्रेसिडेंट का चुनाव लड़े जीत जाएंगे, विधानसभा का पहली बार लड़े जीत
जैसलमेर। 26 साल का लड़का, 26 साल का लड़का उससे।
विधायक बन गए।
जाएंगे, तो ये लगातार 3 चरण चुनाव के और तीनों को अगर क्रॉस कर गए और सिर्फ 26 साल की उम्र है।
और आज एक और बात देखी मैंने विजेंद्र,
को देखेगी और मानेगी कि एक बार फिर भारी बहुमत के साथ माननीय नरेंद्र भाई मोदी के नेतृत्व में एनडीए की केंद्र में सरकार बन रही है। मोदी जी भारी बहुमत के साथ फिर प्रधानमंत्री निर्वाचित होंगे और 2019 के मुकाबले हम कम सीटें प्राप्त नहीं करें, एक दो सीट बढ़ भी सकती है, लगभग लगभग 19 से बेहतर स्थिति रहेगी। पश्चिम बंगाल में अभी हमारे पास 18 सांसद हैं और जिस प्रकार का रुझान वहां के आमजन का था, हम कम से कम 25 सीटें पश्चिम बंगाल में जीत रहे हैं और जो 30 तक भी जा सकती है।
राजस्थान में क्या स्थिति रहेगी?
राजस्थान में एक दो तीन जगह को छोड़कर जहां कंटेस्ट है, बाकी हम लगभग लगभग सारी सीटें जीत रहे हैं।
Thank you, thank you. Exit poll का दौर शुरू हो चुका है, 4 तारीख का सबको इंतजार है।
देखिए देश।
देखिए देश का दिल श्वेता दिल्ली में धड़कता है, हमारा जयपुर में धड़कता है, इसलिए एक बार फिर से अपने दर्शकों को बताते हैं कि भाई राजस्थान का जो पहला सर्वे आया वो एनडीटीवी ने किया और उसमें बीजेपी को 20, इंडिया गठबंधन को 4 और अदर में 1 है, और अदर में 1 अब बांसवाड़ा डूंगरपुर है, बाड़मेर है, 20 से ही हो सकता है।
राजस्थान,
बहरहाल वो तो 4 जून को पता चलेगा।
नहीं विजेंद्र, मैं इसमें एक बात ऐड और करना चाहता हूँ।
जी
जब मैं बीजेपी कार्यालय था तो बाड़मेर के नेता एक साथ आ रहे थे, लेकिन किसी के भी चेहरे पे उमंग नहीं थी और चेहरे उनके लटके हुए थे। एक साथ ही आए थे वो। उनके चेहरे के लटकने का जो भाव था और उसके बाद जो बातचीत थी, उससे साफ जाहिर है कि बाड़मेर कुछ और कहानी लिख रहा है इस बार।
बिल्कुल। और कई बार होता है शब्दों की जरूरत नहीं होती, आपकी बॉडी लैंग्वेज बता देती है, और आप जिस तरह से बता रहे हैं वो बॉडी लैंग्वेज उनकी बता रही है कि वहां पर परिणाम क्या हो सकते हैं।
बिल्कुल।